नमस्कार, राम राम किसान भाइयों। आज 30 अक्टूबर के दिन भारत सरकार ने गजट नोटिफिकेशन या भारत का राजपत्र जारी कर दिया है। और सबसे पहले अपन बात करेंगे लॉन्चिंग के माध्यम से कौन-कौन किसान पात्र रहेंगे खेती के लिए या लूणी चीरनी के माध्यम से। तो प्रथम पात्रता है कि जिन किसान ने 2023-24 के दौरान लॉन्चिंग के माध्यम से खेती की और 4.2 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की मार्फिन दी है या उससे ज़्यादा मार्फिन दी है तो वो पात्र रहेंगे। और सबसे मज़ेदार जो इस पॉलिसी का जो टर्निंग पॉइंट रहा है या किसानों के लिए एक रामबाण वरदान रहा है, वो है कि जो 2023-24 के दौरान जिन्होंने cps के माध्यम से खेती की, जिन्होंने रस कोई रस नहीं निकाला, पोस्त भूसे की उत्पादन किया और तोल केंद्र पर पोस्त भूसा यानी कि cps का डोडा 900 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर या उससे अधिक दिया है, उसको भी लूणी चीरनी का पट्टा जारी किया जाएगा। उसको भी लॉन्चिंग पद्धति में यानी कि लूणी चीरनी का पट्टा जारी किया जाएगा। अब 900 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर का मतलब 10 आरी का अगर अपन हिसाब लगाएं तो 90 किलोग्राम जो है 10 आरी का जिसने डोडा कम से कम तोला है या 90 किलोग्राम से ज़्यादा डोडा तोल के अंदर पर दिया है, उसको भी सरकार इस वर्ष दो हज़ार पच्चीस, चौबीस पच्चीस में उसको cps का पट्टे को लूणी चीरनी के पट्टे में कन्वर्ट कर देगी। ये इस फसल, इस पॉलिसी की बहुत बड़ी खासियत रही है और ये इसी वजह से ये पॉलिसी इतनी लेट हुई है। अब अपन बात करते हैं कि cps में ये, ये दो बड़ी चीज़ें इसमें हैं और cps में किन किन को पट्टा जारी किया जाएगा। तो cps की पॉलिसी भी आज ही जारी हुई है और ये राज, भारत का राजपत्र जो है 30 अक्टूबर को ही जारी हुआ है। इसके पहले दूसरे जो पीडीएफ चल रहे थे उनसे भी लोगों ने जानकारी ली, माननीय सांसदों ने भी अपने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा, प्रेस नोट के द्वारा लोगों को बताया है। और इस पॉलिसी को मैं आपको विश्लेषण में बता रहा हूँ कि cps में किस किस को पट्टा जारी होगा, उसके लिए पात्रता क्या होगी। तो जिन्होंने 2023-24 के दौरान cps के माध्यम से खेती की और 675 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर या अपन 10 आरी का हिसाब लगाएं तो साढ़े सतसठ किलोग्राम प्रति 10 आरी या साढ़े सतसठ किलोग्राम या उससे ज़्यादा डोडा जो cps के माध्यम से सरकार को दिया है, अपोस्त भूसा जो तोल के अंदर पर दिया है, तो उसको पट्टा जारी किया जाएगा cps का। अब टिप्पणी इसमें यह है कि जिन्होंने 2023-24 के दौरान जो विगत वर्ष जिन्होंने 675 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर या साढ़े सतसठ किलोग्राम प्रति दस आरी के मान से कम औसत जिन्होंने तोल केंद्र पर cps के डोडे की दी है 2023-24 में, उसको 24-25 में अफीम की खेती के लिए प्रतिबंधित किया जाएगा, अफीम पोस्त की खेती के लिए। हालाँकि उनके पास अगले फसल वर्ष के लिए लाइसेंस बना रहेगा, जो अगले फसल वर्ष में जो नीतियाँ आएगी उन नीतियों के हिसाब से वो पात्र रहेंगे। और वे किसान जिन्होंने 2023 में लॉन्च तेईस चौबीस में लॉन्चिंग के माध्यम से पट्टा प्राप्त किया था, परंतु मार्फिन तीन दशमलव जीरो किलोग्राम या उससे अधिक, लेकिन चार दशमलव जीरो किलो, चार दशमलव दो किलोग्राम से कम जमा कराई है, यानी कि तीन पॉइंट जीरो से लेके चार दशमलव दो किलोग्राम के बीच की जो मार्फिन है उसको उसको भी cps का पट्टा जारी किया जाएगा। और चार दशमलव दो से तो मैंने आपको बता ही चुका हूँ कि लूनी चीनी का जारी होगा। अब ये अपन ने देख लिया। और एक सबसे खास बात यह है कि इस वर्ष किसानों के लिए सरकार ने पंद्रह सोलह हज़ार किसानों को नए पट्टे भी जारी कर रही है। और नए पट्टे जो कैसे जारी कर रही है कि जिन किसानों, उनके वारिस भी शामिल आएंगे इसमें, जिन्होंने उन जिन्हें फसल वर्ष उन्नीस सौ पचानवे छियानवे से आगे सब कभी लाइसेंस दिया गया था, किंतु किन्हीं कारणवश लाइसेंस जारी नहीं किए गए। या अपने दूसरा जो ग्यारहवां पॉइंट जो है वो है अपने कानूनी वारिस सहित किसान जिन्हें फसल वर्ष उन्नीस सौ पचानवे छियानवे से सत्तानवे अट्ठानवे तक लाइसेंस नहीं दिया गया, किंतु पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से अधिक एमक्यूआई प्रस्तुत की गई, तो उसको भी पट्टा जारी किया जाएगा। जिन्हों का पट्टा कटा है और जिनने 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से अधिक की एमक्यूआई प्रस्तुत की है, जो उन्होंने औसत दी है, तो उसको cps के माध्यम से 2024-25 में पट्टा दिया जाएगा। पिचानवे छियानवे सत्तानवे अट्ठानवे तक के पट्टे अभी इस वर्ष जारी किए जाएंगे। और एक एक और एक बात है कि दस आरी का जो है लाइसेंस, ये जो ये भूखंड रहेगा वो एक ही टुकड़ा होना चाहिए, दो टुकड़ों में इसको मान्यता, दो टुकड़ों में अलग अलग खेती करने की परमिशन नहीं है। हालांकि एक से ज़्यादा खसरा नंबर पे ये हो सकता है दस आरी का ये अफीम का जो खेत रहेगा वो फैला हो सकता है, मगर अलग अलग टुकड़ों में आप नहीं बो सकते हो। और अगर आप अपने दूसरों के भूखंड को पट्टे पे ले सकते हो, लीज पे ले सकते हो, ऐसी प्रक्रिया इसमें है। और चेतावनी ये दे रखी है, ये बड़ी, ये चेतावनी को बड़ा पढ़ना आपको गौर से। छः नंबर पैराग्राफ छः नंबर की तीसरे नंबर की चेतावनी, पिछले साल जो 700 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की औसत उपज सरकार ने मांगी थी या चेतावनी में जिन सरकार ने दी थी कि 70 किलोग्राम डोडा प्रति दस आरी के मान से सरकार को जब आप तोलोगे तो आने वाले वर्ष में आपको जारी किए जाएंगे पट्टे, और साढ़े सतसठ किलो से अभी दिए हैं। तो इस वर्ष 700 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की जगह पे 800 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर औसत उपज जो इनको हासिल की जानी चाहिए, ऐसा इन्होंने चेतावनी दी है। तो कम से कम जो है किसानों को cps के माध्यम से जो खेती करेंगे इस वर्ष, तो उनको इस पॉलिसी में समझ के कम से कम 80 किलो डोडा प्रति 10 आरी के मान से सरकार को तोलना होगा। आने वाले वर्षों में अगर वो अफीम पोस्त की खेती करनी है तो इस वर्ष जो खेती करोगे उसमें 80 किलोग्राम प्रति 10 आरी या 800 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के मान से सरकार को जो है डोडा अनलोस्ट बिना चीरा लगा डोडा आपको सरकार को तोलना पड़ेगा। ये समझने वाली बात है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है और इसीलिए मैंने ये शॉर्ट वीडियो एक बनाया है कि आप इससे समझ लें संक्षिप्त में। और किसी कारणवश से कोई किसान अगर cps का डोडा या फिर अफीम अफीम जो अफीम का गोंद अगर दूसरे गांव में एकत्रित करता है तो उसकी अनुमति रहेगी, लेकिन मानव बस्ती हो, आना जाना हो, ऐसा ऐसी पॉलिसी है, ऐसे ऐसी पॉलिसी है इसमें। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें इस चैनल को अन्य और और ज़्यादा अपडेट पाने के लिए। और कोई शंका हो किसी भी इस पॉली दोनों cps और नॉन cps यानी कि लॉन्चिंग और cps के माध्यम की जो पॉलिसियां हैं, ये पीडीएफ जो सरकार ने अपनी वेबसाइट पर डाल दी है, तो मेरे को कमेंट करके आप पूछ सकते हो। धन्यवाद।